Uttarakhand में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव में बीजेपी को बहुमत मिलने के आसार। क्या Uttarakhand में Pushkar Singh Dhami सरकार की वापसी सुनिश्चित है? क्या भाजपा सीएम चेहरा बदलकर आने वाला विधानसभा चुनाव जीत पाएगी? और तमाम सवालों के साथ स्वागत है आपका अपने YouTube channel election wing पर। साथ ही आज हम बात करेंगे कैसे किया जाता है सर्वेक्षण और कैसे तैयार किया जाता है opinion poll. तो शुरू करते हैं। सर्वे में Uttarakhand की टोटल 70 विधानसभा सीटों में से 36 विधानसभा सीटों पर 709 मतदाताओं से सीधा फेस टू फेस बात की गई है। यह सर्वे 5 से 18 अक्टूबर 2021 के बीच की गई है। सर्वेक्षण के लिए 36 विधानसभा क्षेत्रों में फैले बहत्तर मतदान केंद्रों पर स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैंपलिंग विधि का इस्तेमाल किया गया है। हमने उन्हीं मतदाताओं का चयन किया जिनका नाम वोटर लिस्ट में था। विधानसभा चुनाव के लिए राजनीतिक सरगर्मी तेज हो गई है। इस बीच electionwing की टीम ने Uttarakhand के अंदर सर्वे करके लोगों के मूड को समझने की कोशिश की है। हमने सर्वे में पूछा कि अगर आज विधानसभा चुनाव हो जाए तो आप किस पार्टी को वोट देना पसंद करेंगे। opinion poll के मुताबिक किस पार्टी को कितने वोट मिलने का अनुमान है। electionwing सर्वे के मुताबिक अगले साल होने वाले Uttarakhand विधानसभा चुनाव में बीजेपी को सबसे अधिक बयालीस फीसदी वोट मिल सकते हैं। विपक्षी पार्टी कांग्रेस के खाते में छत्तीस फीसदी वोट जा सकते हैं। आम आदमी पार्टी को नौ फीसदी और अन्य दलों को तेरह फीसदी वोट मिल सकता है। आइए अब इन वोटों को सीटों में तब्दील करके देखते हैं कि किस पार्टी को कितनी सीट मिल सकती है। सर्वे के मुताबिक Uttarakhand में बीजेपी सबसे ज्यादा सीटों के साथ एक बार फिर सरकार बना सकती है। प्रदेश में बीजेपी को अड़तीस सीटें मिल सकती हैं। कांग्रेस को सत्ताईस सीटें मिलने की बात कही गई है। इसके अलावा आम आदमी पार्टी को तीन सीटें और अन्य को दो सीटें मिलने का अनुमान है। electionwing सर्वे में सामने आया है कि मुकाबला कांटे की होगी, पर बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरेगी। राज्य सरकार बनाने के लिए किसी दल या गठबंधन को छत्तीस सीटों की जरूरत होती है। जब सीएम के चेहरे को लेकर जनता से सवाल किया गया कि मुख्यमंत्री की कुर्सी पर किसे बैठाना चाहेंगे, तो Uttarakhand की जनता ने मुख्यमंत्री के रूप में कांग्रेस नेता Harish Rawat को सबसे ज्यादा उनतालीस फीसदी लोगों ने पसंद किया है।
जबकि बीजेपी के नए मुख्यमंत्री Pushkar Singh Dhami दूसरे नंबर पर हैं और महज 36 फीसदी लोगों ने ही इनके नाम पर मुहर लगाया है। जबकि आपके सीएम पद के उम्मीदवार Karnal kothiyal को सिर्फ 8 फीसदी लोगों ने ही पसंद किया है। 17 फीसदी जनता ने बताने से मना कर दिया है। अगर सही और सटीक opinion poll देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। अभी हम उत्तर प्रदेश का opinion poll दिखा चुके हैं। हम सभी पांच राज्यों का opinion poll दिखा रहे हैं, जहां 2022 में विधानसभा चुनाव होने हैं। Election wing सिर्फ व सिर्फ opinion poll ही दिखाता है। हमारा तजुर्बा 22 वर्षों का है। इलेक्शन से जुड़ी सही रिसर्च और ओपिनियन पोल्स के लिए जुड़े रहें electionwing पर। साथ ही चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें आप। धन्यवाद।